तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो के अंदर आपको बतलाने वाले हैं कि Google Chrome browser में फाइंड इन पेज का यूज कैसे करें, है ना। तो Google Chrome browser में फाइंड इन पेज का यूज करने के लिए आपको करना क्या होगा, चलिए हम यहाँ से बैक चलते हैं। बैक आने के बाद सबसे पहले आपको chrome browser को ओपन कर लेना है इस तरह से, जिस तरह से मैंने यहाँ पर ओपन किया है, ठीक है। अब यहाँ पर इसका यूज करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको कोई चीज़ यहाँ पर सर्च कर लेनी होगी, कोई, कोई भी चीज़, है ना। तो चलिए हम यहाँ पर इमेज ही सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इमेज सर्च कर लिया है, यहाँ पर आ चुका है, है ना। अब यहाँ पर फाइंड इन पेज का यूज करने के लिए आपको सबसे पहले थ्री डॉट पर कर देना है क्लिक। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा फाइंड इन पेज। आपको सिंपली इस पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक सर्च बॉक्स और आ जाएगा और यहाँ पर एक सर्च बार है, है ना। तो यहाँ पर आप जिस भी शब्द को ढूंढना चाहते हो, है ना, तो यहाँ पर आप अगर डालेंगे ऊपर तो आपको यहाँ पर वो सब देखने को मिल जाएगा, वो वर्ड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर मुझे इमेज को ढूंढना है, E M A G E, image को ढूंढना है, तो यहाँ पर मैंने इमेज को सर्च किया और यहाँ पर जितना भी इमेज यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हाईलाइट हुआ है पीले कलर में, यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज जितनी बार लिखा है यहाँ पर आ चुका है ना। तो फाइंड इन का यूज इसी तरह से आप कर सकते हो कि अगर कोई भी शब्द कितनी बार लिखा है उसे पता करना है तो आप फाइंड इन पेज की मदद से आप Google Chrome browser में कर सकते हो, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी शब्द को और यहाँ पर जानना चाहते हो तो आप यहाँ से फिर से भी सर्च कर सकते हो, है ना। फाइंड इन, और यहाँ से आपको फाइंड इन पेज पर जाना है। यहाँ पर जैसे आप कुछ और सर्च करना चाहते हैं, है ना, वीडियो लिख दें हम, चलिए बी आई डी वीडियो, तो यहाँ पर वीडियो जितनी बार लिखा है ये हाईलाइट होकर आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, है ना। यहाँ पर नीचे और नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर दो बार लिखा है वीडियो, आपको देखने को मिल जाएगा, है ना। जैसे यहाँ पर और कुछ आप सर्च करते हैं, चलिए हम फोटो सर्च कर देते हैं, यहाँ से कट कर दे हैं, थ्री डॉट पर क्लिक करते हैं, फाइंड इन पेज पर क्लिक करते हैं, है ना। यानी कि यहाँ से आप किसी भी शब्द को ढूंढ सकते हैं। फाइंड इन पेज का मतलब यही होता है। जैसे यहाँ पर हम सर्च करते हैं photo, P H O two O, photo, यहाँ पर फोटो मैंने सर्च किया। फोटो सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, एक बार यहाँ पर फोटो लिखा हुआ है, एक बार यहाँ पर, है ना। इस तरह से फोटो हाईलाइट हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, है ना। तो इस तरह से आप किसी भी शब्द को ढूंढ सकते हैं, किसी भी वर्ड को आप ढूंढ सकते हैं फाइंड इन पेज की मदद से, है ना। यहाँ पर Google Chrome browser में इसका यही काम है कि आप किसी भी शब्द को ढूंढने में मदद करता है फाइंड इन पेज, है ना। तो I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। अगर भाई अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.